जय हिंद प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे प्यारे से YouTube channel digital academy classes पर। तो प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो से शुरुआत करने जा रहे हैं कक्षा दसवीं के प्रश्न बैंक की। तो प्यारे छात्र, जैसा कि आप सभी जानते हैं, एमपी बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पर प्रश्न बैंक को अपलोड कर दिया गया है, जिसके चलते मैं आप लोग को इसका पूरा सोल्यूशन कराने जा रहा हूँ प्यारे बच्चों। तो प्यारे बच्चों, क्या करना है आपको, वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर देना है कि आपके गुरुजी फिर से स्टार्ट कर दें आप लोग की क्लासेस, जिसके जरिए आप लोग छात्र क्या 95% लाएंगे, क्या 95% लाएंगे। एक महत्वपूर्ण जानकारी प्यारे बच्चों आप सभी बता दें, अब की बार आपका सत्तर पाँच पचहत्तर का पूर्णांक हो जाएगा। क्या बच्चों, सत्तर पचहत्तर यानी कि पचहत्तर का पूर्णांक हो गया है। इसके पहले प्यारे बच्चों अस्सी का पूर्णांक था, लेकिन इस बार क्या कर दिया गया, पांच अंक आपके काट दिए गए। टोटल कितने कर दिए गए, पचहत्तर का कर दिया गया है। तो प्यारे छात्र अभी से अपनी तैयारी कर दीजिए शुरू, क्योंकि जुलाई का महीना भी खत्म होने वाला है और आने वाला है अगस्त। अगस्त के अगले महीने से आपके शुरू हो जाएंगी त्रैमासिक की परीक्षाएं, तो अभी से शुरुआत कर दीजिए प्यारे छात्र, नहीं तो आप फिर पछताएंगे। अब आपको तो पता ही है कि जब चिड़िया दाना चुन लाई जाती है तो पछताने से कुछ होता नहीं है, इसलिए अभी से अपना कार्य शुरू कर दीजिए। हम 2022 और 23 को टारगेट कर रहे हैं और हमारा टारगेट रहेगा इस बार 95 का। अभी हमारे चैनल से पढ़कर काफ़ी छात्रों ने अच्छा अंक प्राप्त किया है। हमारा एक प्यारा स्टूडेंट है रोहित राजपूत। रोहित राजपूत ने कक्षा नौवीं में अपने क्लास में टॉप किया था, इस बार वो कक्षा दसवीं में आ गया। मुझे उम्मीद है कि एमपी बोर्ड का टॉपर वही होगा। तो रोहित राजपूत, यदि हमारी आवाज़ आप तक आ रही है तो कमेंट जरूर करके जाइएगा, ठीक रोहित राजपूत। तो ध्यान दीजिएगा प्यारे छात्रों, आप लोग को थोड़ी सी अहम जानकारी दे दिए हैं हम कि पचहत्तर का पूर्णांक होने वाला है। तो चलिए हम लोग बात करते हैं। आप लोग देख सकते हैं पूरी जानकारी यहाँ पर दी गई, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं वो खूबी। बाकी आपको टेलीग्राम पर पीडीएफ प्रोवाइड करा दिया जाएगा, ठीक है, इससे आप लोग चिंता नहीं करेंगे। चलिए हम लोग बात करते हैं डायरेक्टली आपके कितने इकाई रहने वाले हैं। देख सकते हैं आपकी इकाई दिए गए हैं, टोटल आठ इकाई है। देख लीजिए कौन इकाई से क्या प्रश्न आने वाले। देखिए ये जो पहली क्लास होती है ना प्यारे बच्चों, आपका दिल और हमारा दिल मिलना चाहिए, इसलिए पहली क्लास में थोड़ी बातचीत तो होती ही रहती है ना, इसलिए आपको बोरिंग नहीं हम महसूस करेंगे, फील हो रही। बाकी आपको जैसा भी लगे आप लोग कमेंट में राय अपनी जरूर दीजिएगा। अब देखिए खंड काव्य से आपकी इकाई एक हो गई और काव्य बोध इकाई दो हो गई, और जो ये हमारा यानी कि गद्य खंड होता है उसकी इकाई तीन हो गई, भाषा बोध इकाई चार हो गई, और देखिए कृतिका भाग टू हमारी क्या इकाई पाँच हो गई, अपठित बोध, अपठित बोध आपकी इकाई पाँच हो गई यानी कि छः हो गई, पत्र लेखन इकाई सात हो गई, निबंध लेखन हमारी आठ। टोटल आठ इकाई से आपके प्रश्न बनने वाले हैं आपके एग्जाम में। तो बशर्ते आगे बात कर लेते हैं। सबसे पहले आज हम लोग बात करेंगे इकाई एक की, क्या है खंड काव्य। इसके अंतर्गत ध्यान दीजिएगा सत्रह अंक के प्रश्न रहने वाले, मतलब इस वीडियो के बाद सत्रह अंक आपके मुट्ठी में होंगे प्यारे बच्चों। यदि आपने वीडियो को अंत तक देख लिया और वीडियो की स्किप नहीं करेंगे तो मैं गारंटी लेता हूं इस बात के सत्रह अंक आपके मुट्ठी में होंगे और आपके आप पेपर में छाप कर चले आएंगे। यदि आप लोग स्किप करेंगे वीडियो को तो आपकी गलती होगी, मैं इसके आगे कुछ नहीं कर सकता, ठीक है ना जी।
अब देखिए काव्य में पढ़ना क्या है, पद्य साहित्य का इतिहास, काल विभाजन, रीति काल, आधुनिक काल, प्रयोगवादी काल, प्रगतिवादी काल, नई कविता, अब कवि परिचय, भाववाद, संदर्भ सहित व्याख्या आपको करना होगा, ठीक है जी। उसके बाद आप देख सकते हैं पूरे प्रश्न आपके रहने वाले हैं। देख लीजिए छह आपके बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे और यहाँ पर देखिए दो अंक वाले चार प्रश्न रहेंगे और तीन अंक वाला एक प्रश्न रहेगा। टोटल यहाँ से कुल पांच प्रश्न रहने वाले हैं जिनके लिए आपको सत्रह अंक दिया जाएगा एग्जाम में। चलिए बात करते हैं सबसे पहले प्रश्न की। तीन मिनट का इंट्रोडक्शन है, आप लोग चाहें तो स्किप कर सकते हैं शुरू से, ठीक ना। वस्तुनिष्ठ प्रश्न, देखिए सही विकल्प चुनकर लिखना है प्यारे छात्रों। क्या है, हिंदी साहित्य के पद्य साहित्य का दूसरा काल है। क्या हिंदी के पद्य साहित्य का दूसरा काल है? कौन सा है प्यारे बच्चों? भक्ति काल हमारा। क्या भक्ति काल आपका हो जाएगा राइट आंसर। क्या हिंदी के पद्य साहित्य का दूसरा काल प्यारे बच्चों कौन सा है? तो भक्ति काल पर आप लोग टिक कर लीजिएगा। देखिए काफी सारे बच्चे हैं जो कह रहे हैं सर हमें आ रहा है। देखिए जो बच-, जिन बच्चों को आ रहा है बहुत अच्छी बात है, जिनको नहीं आ रहा उनको सीखने का मौका मिल रहा है, ठीक है ना। तो आप लोग सीखिए। देखिए क्या है अगला प्रश्न, आधुनिक काल का आरंभ होता है। आधुनिक काल का आरंभ कब से होता है प्यारे बच्चों? तो संवत उन्नीस सौ से होता है। कितने से? संवत उन्नीस सौ से होता है। आप लोग इसको कर लीजिएगा। काफी छात्र सोच रहे होंगे सर आप स्पीड से करा रहे हैं। देखिए ये अब देखिए खचुए वाला जमाना नहीं रह गया प्यारे बच्चों, आपको खरगोश की तरह दौड़ना है, लेकिन खरगोश की एक गलती नहीं करना है। खरगोश ने एक गलती की थी और सो गया था, आपको सोना नहीं है, बाकी खरगोश की तरह ही दौड़ना है, ठीक है, कछुआ वाला काम नहीं करना। चलो अगला प्रश्न देखो, छायावाद के आधार स्तंभ कभी नहीं है। देखिए छायावाद के आधार स्तंभ कभी नहीं है, आपको समझना होगा। देखिए निराला जी तो हैं, महादेवी वर्मा जी भी हैं, जयशंकर प्रसाद जी भी हैं, लेकिन, लेकिन जो सूरदास हैं प्यारे छात्रों यह नहीं है। तो ऑप्शन में सूरदास आपका हो जाएगा राइट आंसर। तो सूरदास पे मारो टिक, आगे बढ़ो। अगला प्रश्न देखो, प्रयोगवाद के कवि हैं, ध्यान दीजिएगा, प्रयोगवाद के कवि हैं। यह जो प्रश्न है बच्चों आपके एग्जाम की दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अज्ञेय जी, अब जिन बच्चों को अज्ञेय जी का पूरा नाम पता है ना वो कमेंट करके जरूर जाइएगा। अगला प्रश्न, नई कविता के कवि हैं बच्चों, ध्यान दीजिएगा, नई कविता के जो कवि हैं रघुवीर सहाय जी हैं। क्या है? रघुवीर सहाय जी हैं। रघुवीर सहाय जी क्या है? नई कविता के कवि हैं। अगला देखिए, भक्ति काल की समय सीमा है। बच्चों बताइए, भक्ति काल की समय सीमा जो है 1375 से 1700 ईस्वी। क्या? संवत, संवत याद रखिएगा, ईस्वी नहीं लगाइएगा नहीं तो गलत हो जाएगा। क्या? संवत 1375 से 1700 तक माना जाता है। प्रयोगवाद का आरंभ माना जाता है बच्चों, क्या प्रयोगवाद का आरंभ माना जाता है? इसको थोड़ा समझिए। क्या प्रयोगवाद का जो आरंभ माना जाता है उन्नीस सौ तिरालीस से माना जाता है। किससे? उन्नीस सौ तिरालीस से माना जाता है। इसको आप लोग रट डालिए। अगला देखिए, नंद नंदन का प्रयोग किया गया। नंद नंदन का प्रयोग किया गया किसके लिए किया गया था यार? वो आप सभी जानते हैं, श्री कृष्ण भगवान के लिए किया गया था। जब आप लोगों ने कविता को पढ़ी होगी तो नंद नंदन का प्रयोग किसके लिए किया गया था? जब कृष्ण भगवान छोटे से थे तो उन्होंने क्या किया था? नंद नंदन कहा जाता था ना, वही यहाँ से प्रयोग किया गया था। अगला प्रश्न, गोपियों को ज्ञान व योग की बातें लगती हैं। क्या गोपियों को ज्ञान व योग की बातें लगती हैं? देखिए, जब गोपियां जो थी श्री कृष्ण के प्रेम में डूबी हुई थी तो उनको जो ज्ञान और योग की बातें लगती थी कड़वी कड़वी सी लगती थी। मतलब उनको जो ज्ञान और योग की बातें लगती थी बिल्कुल बेकार सी लगती थी, मतलब कड़वी कड़वी सी लगती थी, क्योंकि वो श्री कृष्ण के प्यार में क्या हुई थी, बावली हो गई थी ना। चलिए अगला प्रश्न, गोपियों ने श्री कृष्ण की तुलना की है, तो गोपियों ने श्री कृष्ण की तुलना की है हरिल की लकड़ी से। क्या हरिल की लकड़ी से की है प्यारे बच्चों, ध्यान दीजिएगा, गोपियों ने श्री कृष्ण की तुलना की है हरिल की लकड़ी से। अगला प्रश्न, व्याधि शब्द का अर्थ है। प्यारे बच्चों, ये जो प्रश्न है आपकी एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप लोग रट लीजिए। व्याधि शब्द का जो अर्थ होता है रोग होता है, ठीक है ना। सूर के पद में भाषा है, सूर के पद में भाषा है तो सूर के पद में ब्रज भाषा है। जो छात्र यहाँ तक वीडियो देखते चले आए हैं उनका लक्ष्य एकदम निर्धारित है 95 फोड़ने का। जो छात्र वीडियो को स्किप करके चले गए हैं वो खुद जिम्मेदार होंगे भाई, हम कुछ भी नहीं कह सकते। चलिए अगला प्रश्न है। अब देखिए, मर्यादा ना लाही के माध्यम से मर्यादा की बात कही है, किस मामले में कही है बच्चों? प्रेम संबंध की कही गई है। किसकी? प्रेम संबंध की। ये जो प्रश्न है प्यारे बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न, सूरदास के गुरु थे, सूरदास के गुरु थे क्या थे? वल्लभाचार्य जी थे। वल्लभाचार्य जी लिख लीजिए, सूरदास के गुरु थे कौन थे बच्चों? वल्लभाचार्य जी थे। प्यारे बच्चों, इस समझ लीजिए गर्मी के सीजन में आप लोगों के लिए वीडियो बनाया जा रहा है, ठीक है ना। लाइक करना मत भूलिएगा, लाइक कर दीजिएगा। सूर्य के आराध्य हैं, सूर्य के आराध्य कौन है? चलिए बताइए, सूर्य के आराध्य कौन है? श्री कृष्ण है बच्चों। अगला देखिए क्या है, पूरे ईद, क्या पूरे इनी पात का अर्थ है? ये जो प्रश्न है यार बहुत ही लल्लन टाप क्वेश्चन है। क्या? कमल का पत्ता, कमल का पत्ता पे टिक करो। सूर्य की रचना नहीं है जी बच्चों, बताइए सूर्य की रचना नहीं है। अब देखिए विनय पत्रिका, जो विनय पत्रिका है बच्चों ये तुलसीदास जी की रचना है। किसकी रचना है? तुलसीदास जी की है। जिन बच्चों को नहीं पता वो रट्टा मार लें, किनकी रचना है? सूर्य की रचना नहीं है बच्चों, ठीक है ना। ये जो विनय पत्रिका है किसके? तुलसीदास जी के। लेकिन सूर सागर, सूरवली, साहित्य लहरी, रट डालो सूरदास की। ये, ये सरल तरीका बता दूं क्या? चलिए बता देता हूं। देखिए यहाँ पर जो सूरदास है सात सौ वर्ड है, यहाँ पर सात सौ वर्ड सभी में टिक मारो। अब बताइए कितने बच्चों ने अपने दिल में आग लगा रखी है कि इस बार 95 फोड़ना है मुझे। काफी बच्चे कह रहे होंगे सर मैंने दिल में आग लगा रखी है, ठीक है चलो अच्छी बात है, चलो अच्छी बात है। अगला प्रश्न, परशुराम को व्यंग भरे उत्तर दिए, परशुराम को व्यंग भरे उत्तर दिए राम ने, लक्ष्मण ने, विश्वामित्र ने, जनक ने। बताइए परशुराम को व्यंग भरे उत्तर किसने दिए?
आप लोग को पता होगा, लक्ष्मण जी ने किया। एक देखो, एक लड़की लिख रही सर हमने दिल में आग लगा रखा है, तो क्या लड़के कम है क्या? वो तो मोहल्ले में आग लगा के रखते हैं, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखो क्या है, शिव धनुष के टूटने पर क्रोधित हो उठे। शिव धनुष के टूटने पर क्रोधित हो उठे, बताइए कौन क्रोधित हो उठे थे? यार परशुराम जी जो थे वो क्रोधित हो गए थे। जब शिव का धनुष टूटा था प्यारे बच्चों, तो परशुराम जी जो थे वो क्या हो गए थे? क्रोधित हो गए थे, बहुत ज्यादा उनको गुस्सा आ गया था। अगला, रामचरितमानस की रचना है, रामचरितमानस के रचयिता कौन है? इसको जरा कमेंट कर दीजिए। तो रामचरितमानस की भाषा पहले हम बता देते हैं आपको। रामचरितमानस की जो भाषा है प्यारे छात्रों, अवधी भाषा है। अवधी भाषा में लिखी गई रामचरितमानस। अगला प्रश्न ध्यान दीजिएगा, राम लक्ष्मण के गुरु का नाम था। राम लक्ष्मण के गुरु का नाम क्या था प्यारे बच्चों? आपको पता है, मेरे को बताने की जरूरत नहीं है। तो राम लक्ष्मण के जो गुरु थे विश्वामित्र थे। क्या थे? विश्वामित्र जी थे। चलिए, सहस्त्र बहु का वध किया था। सहस्त्र बहु का वध किसने किया था? तो प्यारे बच्चों परशुराम जी ने किया था। चलिए अगला प्रश्न, लल्लन टॉप क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। कवि अपनी आत्मकथा को बता रहा है, कवि आत, अपनी आत्मकथा को क्या बता रहा है? भोली बता रहा है। चलिए अगला प्रश्न, थके, देखिएगा, थके पथिक की पंथ में अलंकार है। थके पथिक की पंथ में अलंकार है प्यारे बच्चों, तो यहाँ पर क्या अनुप्रास अलंकार है जी, राइट डाउन कर लीजिए सभी बच्चे। अब देखिए छायावाद के प्रतिनिधि कवि है, तो छायावाद के प्रतिनिधि कवि कौन है भैया? जयशंकर प्रसाद जी है। मारो खटाखट यार, गर्दा उड़ा दो सभी प्रश्नों को, ठीक है ना। अगला प्रश्न, अब देखिए प्रसाद जी को कमानी पर पर देखिए परिसोतिक पुरस्कार मिला, ज्ञानपीठ का, दिनकर परितोषिक का। अब देखो यार, इसको मेरे को पढ़ने की जरूरत नहीं, पूरे प्रश्नों के डायरेक्ट आंसर मारता हूँ, ठीक है ना। मंगला परिसोतिस्क, ठीक है ना, राइट मारो यार, खटाक से मारो, गर्दा उड़ा दो। जयशंकर प्रसाद का संग्रह नहीं है, अच्छा अच्छा, जयशंकर प्रसाद का संग्रह नहीं, जरा बताइए तो आंसर क्या होगा। देखिए साय में धूप, जरा कमेंट भी कर दो यार, साय में धूप किसकी रचना है, जरा हम भी तो देखें कितने पढ़ने वाले बच्चे हैं हमारे साथ। उत्साह कविता में बादल प्रतीक है, उत्साह कविता में जो बादल प्रतीक है प्यारे बच्चों क्रांति का है। चलिए रट्टा मारो ना यार, उत्साह कविता में बादल किसका प्रतीक है? क्रांति का। चलिए अगला प्रश्न, कवि ने बादलों को किसकी कल्पना के समान फले हुए माना है? चलो बताओ किसकी रचना है बच्चा, क्या हो जाएगा यहाँ पर? बाल कल्पना के अनुसार, ठीक है। कवि ने बादलों के लिए विशेषण प्रयोग किया है, बताइए। चलिए तीस नंबर क्या है? देखिए नौ जीवन वाले, जी बच्चों नौ जीवन वाले, कवि ने बादलों के लिए विशेषण प्रयोग किया है नौ जीवन वाले। इकतीस नंबर देखिए क्या इकतीस नंबर हमारा ध्यान दीजिएगा, कवि बादलों से बरसने का आह्वान कर रहे हैं, किस प्रकार से? आकाश को घेर कर बरसने को कह रहे हैं। क्या बच्चों? आकाश को घेर कर बरसने को कह रहे हैं। जल्दी जल्दी कर लो भाई, जल्दी जल्दी कर लो, ठीक है। अगला देखो प्रश्न क्या है, कवि ने तृप्त धारा के माध्यम से संकेत किया है, कवि ने तृप्त धारा के माध्यम से संकेत किया है, जरा उत्तर दे दो यार, उत्तर दे दो फिर। जन सामान्य की पीड़ा। चलो अगला प्रश्न ठोको यार आंसर, जल्दी जल्दी बढ़ते चलो।
यह तंदुरित, क्या यह तंदुरित मुस्कान पाठ के लेखक हैं? क्या यह तंदुरित मुस्कान पाठ के लेखक हैं? तो आपको पता है नागार्जुन जी। तालियां होनी चाहिए भाई आप लोगों के लिए। क्या नागार्जुन। अब देखिए आपके प्रश्न यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं। क्या रीति, क्या रिक्त स्थान में सही शब्द चुनकर लिखे। काफी बार सारे बच्चे कह रहे हैं सर जी अगला बागे मतलब नेक्स्ट वीडियो में करा दीजिएगा, लेकिन हम सोच रहे हैं कुछ प्रश्न इसके भी करा देते हैं। कितने प्रश्न हैं चलो देखते हैं, जहां तक होगा करा दे रहे हैं, ठीक ना। सूर की भक्ति है, सूर की भक्ति है, जरा हमको कमेंट कर दीजिएगा। चलिए हम इसके आगे जो है ना अगले वीडियो में करा दिया करेंगे। देखिए ज़्यादा ज़्यादा भी लंबी लंबी क्लास नहीं करते हैं, थोड़ा देखते हैं रिस्पॉन्स कैसा रहता है आप लोगों का, उसी हिसाब से हम क्लास को कंटिन्यू करेंगे और बड़ी क्लास भी करेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बशर्ते कि आप लोग का रिस्पॉन्स कैसा हो हमें देखना है, ठीक ना। तो आप लोग वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा। ओ लाल कलर वाला बटन दिख रहा है ना, दबा दो उसको, दबाकर काला पीला नीला जो मर्जी हो कर दो यार, ठीक है ना। और घंटी को भी दबा देना और इसको शेयर भी कर देना। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को टाटा बाय बाय, जय हिंद जय भारत।